हमारे देश में हर छोटे काम को पूरा करवाने के लिए घूस देने की प्रथा बन चुकी है। अब वो चाहे अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना हो या फिर कोई और सरकारी काम, corruption हमारे देश की जड़ों में एक बीमारी बनकर बैठा हुआ है, जिसे पूरी तरह से सिस्टम से निकालने में कोई भी सरकार आज तक कामयाब नहीं हो पाई है। फाइनली हमारी आज की गवर्नमेंट ने ऐसे कई स्टेप्स लिए हैं जिनकी वजह से ये काफ़ी हद तक कम हो चुका है और इसका असर दुनिया की मोस्ट करप्ट नेशन की रैंकिंग में भी दिखाई दे रहा है। आइए जानते हैं दुनिया के सबसे करप्ट देश कौन से हैं और इसे कैसे कैलकुलेट किया जाता है और इनमें भारत किस नंबर पर रैंक करता है। तो दोस्तों, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन Please इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इससे पहले कि हम इस लिस्ट की शुरुआत करें, हम आपको बता दें कि आखिर इस लिस्ट में कौन सा देश किस नंबर पर आएगा, उसकी कैलकुलेशन कैसे होती है। इस लिस्ट में 0 से 100 अंकों के बीच में रेटिंग दी जाती है। जिस देश के नंबर जितने ज़्यादा होते हैं वो सबसे कम करप्ट देश माना जाता है। जिन देशों के नंबर कम होते हैं उनमें भ्रष्टाचार ज़्यादा माना जाता है। मिसाल के तौर पर अगर किसी देश का नंबर 0 है तो वहाँ सबसे ज़्यादा corruption माना जाएगा। वहीं दूसरी तरफ अगर किसी देश का नंबर 100 है तो इसके मायने ये हुए कि वहाँ corruption बिल्कुल भी नहीं है। चलिए अब इसी के साथ हम अपनी लिस्ट की शुरुआत करते हैं। इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पे है साउथ सूडान। ये देश हाल ही में बना है और इसी वजह से यहाँ पर ज़्यादा corruption होने की वजह समझ आती है। शायद आप सभी को एक बात स्कूल में ज़रूर समझाई गई होगी कैसे अंडर डेवलप्ड नेशन में सबसे ज़्यादा corruption पाया जाता है और जैसे जैसे वो देश डेवलप्ड नेशन की तरफ बढ़ते हैं वैसे वैसे corruption का लेवल नीचे आता रहता है। साउथ सूडान के लिए भी ये बात लागू होती है। हाल ही में बने इस देश में अभी सुविधाएं काफ़ी बेसिक है। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर एक साथ दो देश आते हैं। सबसे पहला हम सोमालिया की बात करते हैं। ये देश इतना करप्ट है कि 2021 में सोमालिया के राष्ट्रपति मोहम्मद फरमाजो ने भ्रष्टाचार को लेकर प्रधानमंत्री मोहम्मद हुसैन रोबल को उनके पद से ही हटा दिया था। रोबल के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच के दौरान उनके ऊपर लगाए सभी इल्जाम सच निकले। मोहम्मद फरमाजो ने कहा कि रोबल पर भ्रष्टाचार और सार्वजनिक भूमिका के मिसयूज में शामिल होने का भी आरोप है। उन्होंने एक दिन पूर्व रोबल पर चुनावी प्रक्रिया को नाकाम बनाने का आरोप भी लगाया। इसी के साथ उनका यह भी कहना था कि प्रधानमंत्री के काम और शक्तियों की जांच होने तक निलंबित किया गया है और उनकी जगह मेहंदी मोहम्मद गुलेन कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने रहेंगे।
राष्ट्रपति ने सभी सरकारी अधिकारियों से सार्वजनिक भूमि के मिसयूज से बचने और देश के कानून और विनियमों का पालन करने की मांग की है। अब जहां ये प्रधानमंत्री ही corruption के केस में फंसे हों तो बाकी देश का क्या हाल होगा, ये तो आप खुद सोच ही लीजिए। इसके अलावा यहाँ पर समुद्र, लूटपाट और गवर्नमेंट इंस्टेबिलिटी बहुत बड़े रीजंस हैं यहाँ corruption बढ़ने के। सोमालिया के साथ कौन सा देश है, अब आप गेस कर ही चुके होंगे। जी हाँ, वो कोई और देश नहीं बल्कि सीरिया ही है। इस देश के बारे में हम सब एक बात तो जानते ही हैं कि यहाँ पर कई सालों से जंग चल रही है, जिसका कोई अंत होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। बस इसी सिचुएशन का फायदा उठाकर कई लोग corruption फैला रहे हैं। इसी देश के कई मिनिस्टर पर corruption के आरोप लग चुके हैं। सीरिया के लोगों के लिए वॉर और corruption के साथ रोज जीना मरना एक आदत सी बन चुकी है। सीरिया corruption के मामले में पहली पोजीशन से सिर्फ दो पॉइंट पीछे है। चौदह पॉइंट्स के साथ सीरिया दुनिया का दूसरा सबसे भ्रष्ट नेशन है। ये दोनों देश पहले नंबर पर 11 पॉइंट्स के साथ सबसे पहले नंबर पर हैं। इस लिस्ट के तीसरे नंबर पर आता है यमन। सीरिया की तरह ही ये देश भी एक गृह युद्ध से जूझ रहा है। 2014 से चलती आ रही वॉर आज तक थमी नहीं है और ना जाने आने वाले कितने सालों तक ये वॉर चलती रहेगी। वॉर के साथ साथ यहाँ पर corruption भी यहाँ के रहने वाले लोगों के लिए एक बहुत बड़ा इशू बन चुका है। इलेक्शन फ्रॉड, मिलिट्री में corruption, लोगों को कम पैसा देकर नौकरी पर रखना और ऐसी कई चीज़ों की वजह से इस देश में भ्रष्टाचार का स्तर और भी ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है। यमन इंडेक्स में 15 पॉइंट के साथ तीसरे नंबर पर आता है। अब चौथे नंबर के देश की बात करें तो दुनिया के सबसे खूबसूरत देशों में से एक समझे जाने वाला वेनेजुएला भी इस लिस्ट में शामिल है। वेनेजुएला में फैले corruption की एक वजह है गवर्नमेंट का नेचुरल रिसोर्सेज पर जरूरत से ज्यादा बने रहना। ये देश एक पेट्रो स्टेट्स का एग्जाम्पल है, जहां पर ऐसी पॉलिसी अपनाई जाती है, ऐसी कंट्रीज का डाउनफॉल असल में तब शुरू हो जाता है जब नेचुरल रिसोर्सेज खत्म होने की कगार पर आ जाते हैं और वेनेजुएला के साथ भी यही हुआ है। इसलिए निकोलस मदुरो के कार्यकाल में वेनेजुएला एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिक टरबाइन में फंसता चला गया है। इसी वजह से ये आज दुनिया के सबसे करप्ट देशों की लिस्ट में 14 पॉइंट के साथ चौथे नंबर पर आ गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं अपने प्यारे भारत की। तो भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक सीपीआई 2021 में 180 देशों की सूची में भारत को पिचासीवां स्थान मिला है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की ओर से जारी की गई ये रिपोर्ट के अनुसार पिछली बार के मुकाबले भारत की रैंकिंग में एक स्थान का सुधार हुआ है। हालांकि रिपोर्ट में देश की लोकतांत्रिक स्थिति पर गहरी चिंता जताई गई है। इसको थोड़ा गहराई से समझने के लिए हम आपको महामारी से जुड़ी हुई चीजों के जरिए समझाते हैं।
ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की प्रमुख डेलिया फरेरा रूबियो के अनुसार महामारी केवल स्वास्थ्य और अर्थव्यवस्था से जुड़ा संकट नहीं है, यह भ्रष्टाचार से जुड़ा संकट भी है, जिसे नियंत्रित करने में हम नाकाम रहे हैं। रिपोर्ट के अनुसार ज्यादातर आम नागरिक भ्रष्टाचार का शिकार बनते हैं जब वो डॉक्टर को दिखाने या पुलिस में शिकायत दर्ज कराने के लिए जाते हैं, उनसे इसके लिए रिश्वत मांगी जाती है। आमतौर पर ये वो लोग थे जिनके पास रिश्वत देने की क्षमता होती ही नहीं है। ये बड़ी समस्या है और इस पर तुरंत ध्यान देने की जरूरत है। भ्रष्टाचार पर नजर रखने वाली संस्था ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इंडेक्स सीपीआई ने 2021 के लिए अपनी रिपोर्ट जारी कर दी है। भारत इसमें पिचासीवें नंबर पर था और हमारे देश को छियालीसवें अंक मिले हैं। पिछले साल भी भारत को 40 नंबर ही मिले थे, लेकिन रैंकिंग 86 थी। पिछले छह साल की बात करें तो भारत 9 पायदान नीचे आया है। 2015 में भारत की रैंकिंग 38 नंबरों के साथ छिहत्तर थी। अब अपने पड़ोसी मुल्क की बात करें तो भूटान सबसे अच्छी स्थिति में है। भूटान अड़सठ अंकों के साथ 25वें नंबर पर है। चीन ने अपनी स्थिति में काफी सुधार किया है। पिछले साल इसकी रैंकिंग 78 थी, जो इस बार छियासठ आई है। हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान 16 नंबर नीचे पहुंचकर 140वें नंबर पर पहुंच गया है। यहाँ उसका साथ देने के लिए म्यांमार मौजूद है। इसके अलावा श्रीलंका 102, नेपाल 117 और बांग्लादेश एक नंबर पर है और इन सभी देशों में अफगानिस्तान की हालत तो बिगड़ती ही चली जा रही है। तालिबान राज में अफगानिस्तान में भ्रष्टाचार थोड़ा और बढ़ा है। 2020 में ये 19 अंकों के साथ एक नंबर पर था। इस साल 180 देश की लिस्ट में ये 174 नंबर पर खिसक चुका है। उसका स्कोर 16 है। मालदीव भारत की बराबरी से पिचासीवें नंबर पर है। यूरोपीय देशों में corruption और मानवाधिकारों की हालत बहुत बेहतर है। यही वजह है कि इस रेटिंग में इन्हीं देशों का दबदबा कायम रहता है। महामारी के बहाने आज़ादी को काबू में करने की कोशिशें सीपीआई 2021 की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में corruption को कम करने के उपाय धीमे पड़ते नजर आ रहे हैं। लोकतंत्र पर भी हमले हो रहे हैं। कुछ देश महामारी का बहाना बनाकर बुनियादी तौर पर आज़ादी को काबू में लाने की कोशिश कर रहे हैं। 131 देशों ने 10 साल corruption पर काबू पाने की कोई खास कोशिश नहीं की है। दो तिहाई देश ऐसे जिनका स्कोर 50 से कम है और यहाँ ये बहुत बड़ा मुद्दा है। आज दुनिया जिस तरह से महामारी से जूझ रही है, उससे निपटने के लिए एकजुटता की ज़रूरत है। रिपोर्ट से पता चलता है कि महामारी के खिलाफ जारी जंग में भी भ्रष्टाचार अपनी जगह बना चुका है। चाहे बात हो महामारी की जांच की या उसके उपचार की, हर जगह रिश्वत और भ्रष्टाचार व्याप्त है। पिछले नौ महीनों में 1800 से अधिक लोगों ने महामारी और उससे संबंधित मुद्दों में भ्रष्टाचार की शिकायत और कानूनी सलाह केंद्र से संपर्क किया है।
इस इंडेक्स में कुल 88 अंक के साथ न्यूजीलैंड और डेनमार्क को पहले स्थान पर रखा गया है, जो कि दुनिया की सबसे साफ सुथरी छवि वाले देश हैं। इसके बाद फिनलैंड, सिंगापुर, स्वीडन और स्विट्जरलैंड सम्मिलित रूप से तीसरे स्थान पर हैं। इन सभी को पिचासी अंक मिले, जबकि इसके विपरीत कुल 12 अंकों के साथ साउथ अफ्रीकी देश, दक्षिणी सूडान और सोमालिया को सबसे भ्रष्ट देश घोषित किया गया है। वहीं 67 अंकों के साथ अमेरिका 25वें और 42 अंकों के साथ चीन 78वें पायदान पर है। आपके हिसाब से क्या हमारा देश आने वाले समय में इस लिस्ट में और नीचे जाएगा या फिर समय के साथ हमारी स्थिति और भी खराब होती जाएगी? अपने सभी विचार हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर का बटन दबाना ना भूलें। और बाकी जितने लोग अभी इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर का बटन दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो मिलता हूं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।